दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel AV auto blogs में। इस video में हम होंडा WRV और Renault kiger का डिटेल कंपैरिजन करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि कार और बाइक से रिलेटेड हर तरह की जानकारी मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूं। दोस्तों, चलिए पहले Renault kiger और honda WRV के बेसिक इन्फॉर्मेशन को चेक कर लेते हैं, जैसे कि इंजन specs और डायमेंशन को। इंजन को पहले देखते हैं। honda WRV में आपको पेट्रोल और डीजल दोनों इंजन का ऑप्शन मिलता है, लेकिन उसमें आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन नहीं मिलता है। वहीं kiger को देखेंगे तो kiger में आपको सिर्फ पेट्रोल इंजन मिलता है। Renault kiger और honda WRV के पेट्रोल इंजन के specs को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। kiger में 71 bhp power मिलता है और honda WRV में 89 bhp power मिलता है। टॉर्क की बात करें तो kiger में 96 Nm का टॉर्क मिलता है और honda WRV में 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। माइलेज की बात करें तो Renault kiger में कोई क्लेम माइलेज अभी तक क्लियर नहीं है। हालांकि मैनुअल टर्बो में 20 kmpl का माइलेज क्लेम किया जाता है। ये जो specs देख रहे हैं ये नॉन टर्बो का specs है, तो इसका माइलेज अभी क्लियर नहीं है। वहीं honda WRV के पेट्रोल 1.2 लीटर की बात करें तो इसमें 16.5 kmpl का माइलेज क्लेम किया जाता है। चलिए अब Renault kiger के टर्बो का specs देख लेते हैं और WRV के डीजल इंजन का। डीजल इंजन की बात करें तो honda WRV में 98 bhp का पावर मिलता है, 200 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और 23.7 kmpl का माइलेज क्लेम किया जाता है। Renault kiger के टर्बो की बात करें तो इसमें आपको 99 bhp का पावर मिलता है और 152 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। Renault kiger में आपको CVT automatic का ऑप्शन मिलता है, लेकिन WRV में आपको सिर्फ मैनुअल का ही ऑप्शन मिलता है। दोस्तों, ये बात हो गई इनके इंजन specs की। अब चलिए बात कर लेते हैं डायमेंशन की। डायमेंशन की बात करें तो honda WRV में आपको 8 mm लेंथ ज़्यादा मिलती है और 16 mm विड्थ कम मिलती है। हाइट की बात करें तो दोनों की हाइट लगभग सेम है, लेकिन आपको honda WRV में 1 mm हाइट ज़्यादा मिलती है। व्हील बेस को देखते हैं तो आपको honda WRV में 55 mm व्हील बेस ज़्यादा मिलता है, जबकि ग्राउंड क्लियरेंस देखेंगे तो आपको 17 mm कम मिलता है। और बात करें इनके बूट स्पेस की तो Renault kiger में आपको 405 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, जबकि honda WRV में 363 लीटर का बूट स्पेस मिलता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी दोनों की बराबर है 40 लीटर्स की। और व्हील साइज़ की बात करें तो दोनों में आपको 16 इंच के एलॉय व्हील मिलते हैं।
दोस्तों, ये तो बात हो गई इनके बेसिक इन्फॉर्मेशन की। अब चलिए इनके कॉमन फीचर्स को देख लेते हैं। पहले हम इनके सेफ्टी के कॉमन फीचर्स को देखते हैं। वो सारे सेफ्टी कॉमन फीचर्स हैं seat belt warning, ABS, EBD, engine immobiliser, keyless central locking, speed sensing door lock, child safety lock जैसे कॉमन फीचर्स आपको Renault kiger और WRV में मिलते हैं। अब चलिए इनके कंफर्ट कन्वीनियंस के फीचर्स को देख लेते हैं। कंफर्ट कन्वीनियंस के जो कॉमन फीचर्स हैं वो हैं automatic climate control, heater, co driver vanity mirror, cabin boot access, reverse parking camera, rear parking sensor, headlight and ignition on reminder, keyless start stop button, tilt steering, 12 volt power outlet, 8 way manually adjustable driver seat, 6 way manually adjustable co driver seat, fabric upholstery, leather wrapped steering wheel, driver armrest with storage, single tone interior, full folding seat, front seat pockets, front cup holder, front and rear power window, one touch up and down driver window, electrically adjustable ORVM, turn indicator on ORVM, rear wiper defogger, roof mounted antenna, body coloured bumper, LED DRL, LED tail lights, cabin lamps, headlight height adjuster, average fuel consumption, average speed, distance to empty, electronic two trip meter, digital clock, low fuel level warning, door ajar warning, adjustable cluster brightness, touch screen display with Android Auto, Apple CarPlay, AM FM radio, steering mounted controls, 6 speakers. ये सारे फीचर्स आपको Renault kiger और Honda WRV दोनों में मिलते हैं। अब चलिए उन फीचर्स को देख लेते हैं जो Honda WRV में मिलते हैं, Renault kiger में नहीं। वो सारे फीचर्स हैं 2 एयरबैग्स, Kiger में आपको 6 एयरबैग्स मिलते हैं, brake assist, cruise control, telescopic steering, chrome door handles, body coloured ORVM, sunroof, moonroof, driver vanity mirror, LED projector headlamp, GPS navigation system, voice command. ये तो हो गई वो फीचर्स जो WRV में मिलते हैं लेकिन Renault kiger में नहीं। अब चलिए उन फीचर्स को देख लेते हैं जो Renault kiger में मिलते हैं लेकिन WRV में नहीं। वो फीचर्स हैं 6 एयरबैग, WRV में आपको 2 एयरबैग ही मिलते हैं, rear AC vents, two twelve volt power outlet, WRV में आपको एक ही पावर आउटलेट मिलता है, rear armrest with cup holder, 60-40 split seat, cool glove box, body colour door handle, black ORVM, ambient interior lighting, LED headlight, digital instrument cluster.
WRV में आपको एनालॉग डिजिटल दोनों मिलता है। Gear indicator, digital tachometer WRV में एनालॉग मिलता है। ड्राइविंग मोड, यही सारे फीचर्स हैं जो आपको Renault kiger में मिलते हैं, लेकिन WRV में नहीं। और वारंटी ऑफ़र को देखते हैं तो WRV में आपको थ्री ईयर या अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिलती है, जबकि Renault kiger में आपको टू ईयर या पचास हज़ार किलोमीटर की वारंटी मिलती है। तो दोस्तों, इस video में इतना ही। video कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और video अच्छा लगा हो तो video को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।